हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक वुलन का जो आजकल स्टॉल निकल रहा है ना, स्टॉल वाले जो कपड़े आ रहे हैं, तो उसके अंदर से हम प्लाजो बनाएंगे। तो वैसे तो सलवार का होता है, आप चाहे सलवार बनाओ चाहे प्लाजो बनाओ। अब देखिए इसका अर्ज कितना कम होता है, एक साइड इधर बॉर्डर है और एक साइड इधर बॉर्डर है। तो देखिए साइज़ और कपड़ा कितना है वो सब मैंने मेंशन कर दिया है। तो विड्थ में ये काफ़ी कम है और लेंथ वाइज ये 2.5 मीटर है। तो अब मैं क्या करूँगी, ये जो इसका सीधा हिस्सा है अंदर, उल्टा हिस्सा बाहर करके मैं इसे सारे कपड़े को ये देखिए लेंथ में फोल्ड कर लूँगी, ठीक है ना। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर जो प्लाजो बनेगा ना वो म्यानी वाला बनेगा। तो इसमें आप बड़े से बड़ा साइज बिल्कुल इसी तरह आप बना सकते हैं। ये देखिए, ठीक है। अब हमारे को क्या करना है, इसमें लेंथ का निशान लगाना है। अब देखिए नीचे फोल्डिंग के लिए नहीं है तो वो जो थोड़ा सा दिख रहा है इसी की हम फोल्डिंग करेंगे, लेकिन पट्टी लगा के। तो देखिए 38 हमारी लेंथ है, तो हम पूरा 38 लेंगे और इसके अंदर हम हाफ इंच और एक्स्ट्रा लेंगे जो हमारा फोल्डिंग के लिए जाएगा, ठीक है ना। जब हम पट्टी लगाएंगे ना वो फोल्ड होएगी। अगर हम पूरा ले लेंगे तो फिर हमारा थोड़ा कम हो जाएगा। हिप साइज मेरे पास 44 है, 44 को मैंने 4 से डिवाइड किया तो मेरे पास 11 आ गया और प्लस 2 किया तो मेरे पास हो गया 13। तो मैंने 13 ले लिया और मेरे पास ये कपड़े की जो विड्थ है ना ये भी लगभग इतनी ही है। अब मैं यहाँ पे जो इसकी मोरी है ये लूँगी 9। वैसे स्ट्रेट प्लाजो बनेगा, 9 इनफ रहती है। और यहाँ पे जो नी है वो मैं लूँगी 10.5 और यहाँ पे जो मेरी थाइस है वो भी 25 है, तो मैंने इसको 26 करके ले लिया है। ये देखिए यहाँ से यहाँ 9 और यहाँ से यहाँ 10.5 लिया है और यहाँ से यहाँ मेरे पास 13 लिया है मैंने, ठीक। अब यहाँ पे मैंने 3.5 इस लाइन से नीचे लिया है, ठीक है। चलिए अब ये मेरी नी की लाइन है। अब देखिए नी की लाइन लेने के लिए यहाँ से यहाँ लीजिए, इसका हाफ कीजिए और 1 इंच कम कर दीजिए तो नी की लेंथ निकल जाती है। ये हमारा क्रॉच लाइन हो गया। और जो बैक साइड का लेंथ होगा ना तो उसको मैं पीछे का अलग बढ़ाऊंगी। अब देखिए मुझे म्यानी बनाना है तो लगभग जो क्रॉच लाइन है इससे 2 इंच नीचे तो लेना ही होगा हर हालत में। अगर बड़ा साइज है तो आप 3.5, 4.5 तक भी ले सकते हो। अब देखिए जहां तक मैंने गोलाई का निशान लगाया है यहाँ तक मैंने कपड़े को लगा दिया है। अब मुझे यहाँ पे 13 लेना है तो मैंने पूरे 13 पे निशान लगाया और ये जो किनारी है इसको हम कट नहीं करेंगे, ये हमारी सिलाई में चली जाएगी, क्योंकि ये वाला कपड़ा और ये वाला कपड़ा जब ज्वाइंट होगा तो फिर हमारा ऊपर से इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने 13 ले लिया पूरा तो यहाँ मैं 3 इंच एक्स्ट्रा करूँगी। तो ये आपको सभी साइज में 3 इंच एक्स्ट्रा करना है। अब मैं इसकी कटिंग करूँगी।
ऐसे बढ़ा के बस यहाँ पे हम इसके क्रॉच लाइन ले लेंगे और ये जगह पे हम ऐसे कर देंगे, ये ठीक है। बस अब यहाँ पे हम इतना इतना मार्जिन लेंगे, ये देखिए। तो हमारा देखिए यहाँ से यहाँ लगभग 2 से 2.5 इंच नीचे जुड़ा है, लेकिन कपड़ा हमारे को यहाँ तक ही लेना पड़ेगा। अब ये जो मैं व्हाइट कपड़ा काट रही हूँ इसको मैं सेम इसी रंग का कट करूंगी। तो अब हम पहले इसको कट कर लेते हैं यहाँ से।
फ्रेंड्स, मेरा नया कोर्स 0 टू हीरो लॉन्च हो गया है। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप इस लिंक को ओपन करके आप मेरी वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। थोड़ा सा स्क्रीन को स्क्रॉल करोगे तो आप बिगनर्स कोर्स में पहुंच जाओगे। यहाँ पर आपको इसकी सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। आप स्क्रीन को स्क्रॉल करोगे तो आपको कोर्स में क्या क्या है उसकी भी लिस्ट आपको मिल जाएगी। अगर आपको कोर्स पसंद आता है तो आप सीधा ऐड टू कार्ट करके बाय now कर सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और मुझे व्हाट्सएप नंबर मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो अब वीडियो शुरू करते हैं।
अब हम इसे निकाल लेंगे।
अभी मैं ऊपर ऊपर का पार्ट काट रही हूँ, ठीक है। अभी इसके नीचे जो हमारा बैक साइड बड़ा होगा वो हम लगाएंगे। ये देखिए, ये मेरी म्यानी इसमें से कटी है। अब मैं जो हमारा आगे कपड़ा बचा है उसमें रख के इसे कट करूंगी। ये देखिए, 2 यहाँ से 2 इसी के आगे से मैं कट कर लूंगी। अब ये देखिए, मैंने यहाँ से म्यानी चारों काट लिया है।
ये देखिए 2 यहाँ से, 2 इसके आगे से। अब ये जो कपड़ा मेरे पास बचा है इस कपड़े में मैं इसे यहाँ से कट कर लूँगी ताकि जो हमारी ऊपर की जो पट्टियाँ लगनी हैं वो इसमें से लग जाएंगी ईजिली। ठीक है, अब ऊपर मेरे को पट्टी जो लगानी है वो 2 इंच की लगानी है, तो मैं यहाँ से 2.5 का कट करूँगी। ठीक है, अब ये जो ऊपर कपड़ा बचा हुआ है इसको अलग रख दूँगी, ये हम बैक साइड कर देंगे इसको। तो ये देखिए एक साइड की पट्टी फ्रंट की कट गई है। अब मुझे बैक साइड की लेंथ मेरी 1 इंच एक्स्ट्रा थी, आगे की 38 थी, बैक साइड की 39। तो अब मैं इस पर रख के देखिए बैक साइड को कैसे सेट करूँगी, आपको बहुत आसान लगेगा। ये देखिए ये हमने रखा, ये एक्स्ट्रा हम काट देंगे, ये देखिए, ठीक है, उधर वाला एक्स्ट्रा वो सिल देंगे। तो ये तो हमारा फ्रंट हो गया। अब बैक हम इसके आगे रखेंगे, ये देखिए बिल्कुल ऐसे रख देंगे। और रखने के बाद ये जो ऊंचा नीचा आया है इसको हम एडजस्ट कर देंगे। ये देखिए आगे ना बिल्कुल पूरा लगभग हमारा 1 इंच लेंथ में है, लेकिन ये 1 से ज़्यादा है, 1.5 या 0.2 से कुछ कम इतना है। तो हम ये पूरा ही ले लेंगे और लेके बैक पोर्शन को इस तरह एडजस्ट करके सिलाई लगा देंगे। अब हम इसे सिलना शुरू करेंगे। तो देखिए प्लाजो हमारा कट गया है, स्ट्रेट प्लाजो। अब म्यानी को हम कैसे जोड़ेंगे वो मैं अब आपको दिखाती हूँ। इस तरह आप बड़े से बड़े साइज़ की म्यानी वाला प्लाजो आराम से बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ से लगेगा तो ऐसे रखेंगे और एक इसके साथ, फिर एक इसके साथ। देखने ना अंदर से रख के, सीधी तरफ से रख के उल्टी तरफ भेज रहे हैं इनको, इसी तरह रखना है। एक यहाँ और फिर एक यहाँ, ये देखिए। ठीक है, अब इस पे हम सिलाई लगा लेते हैं। तो एक की मैं सिलाई लगाना दिखा दूंगी, बाकी उसी प्रकार आप बना लेना। ये देखिए अब इसके ऊपर जो टॉपसिन लगानी है वो भी ज़रूर लगाना है। ये देखिए इससे एक तो ये कपड़ा यहाँ बैठ जाएगा आराम से और इसमें फिनिशिंग बहुत आ जाएगी।
ये देखिए अब हमारे पास दोनों पोर्शन में इसकी म्यानी लग के रेडी हो गया है। और अब हम इसको खोल के इसके दोनों क्रॉच लाइन को जोड़ेंगे, एक आगे वाला और पीछे वाला, दोनों को एक के ऊपर रख के रखेंगे और इसे ये देखिए ऐसे रखेंगे। और ये देखिए यहाँ से लेंगे, ये देखिए ऐसे रख के मिलाते हुए सिल देंगे और इस साइड भी सिल देंगे। ठीक है, अब देखिए दोनों साइड। तो अब फ्रेंड्स ऊपर का तो सिल चुका है, अब हम नीचे इसका जो बॉटम है उसे तैयार करते हैं। तो देखिए एक मैंने इसमें 3 इंच की एक पट्टी काटी है। काटने के बाद इसका बॉटम हम बिल्कुल किनारा किनारा मोड़ देंगे तो वो बहुत भद्दा लगेगा, तो इसीलिए आप एक बॉटम में पट्टी ज़रूर लगाओ। ये देखिए अब लगाने के बाद उसके ऊपर मैं टॉप सीन लगाऊंगी। तो जैसी एक साइड लगाऊंगी बिल्कुल सेम वैसे ही दूसरी साइड बनेगा। ये देखिए अब इसे हम फोल्ड कर देंगे, ठीक है ना। लगभग इतना फोल्ड तो होना ही चाहिए, जितनी पट्टी चौड़ी लगेगी उतना थोड़ा भारीपन आ जाएगा नीचे। और अभी मैं लगा के दिखाती हूँ आपको, देखना कितनी फिनिशिंग आ जाएगी इसके अंदर। ये देखिए बैक साइड से और ये देखिए फ्रंट साइड। तो देखिए ऊपर का भी कंप्लीट हो गया है, बॉटम भी हो गया है। अब हमें फिटिंग लगाना है। तो ये निशान हमारे पहले ही जब हमने ड्राफ्टिंग लगाए थे ना तभी आए हुए थे, तो बस इसी को थोड़ा सा डार्क करके हम दूसरे वाली साइड पे ले लेंगे। और ये देखिए ऐसे करके थपकेंगे तो दूसरी तरफ निशान आराम से आ जाएंगे। और ये देखिए बस अब पूरा गोल हम इसे सिल लेंगे। ये देखिए यहाँ से सिलना शुरू करेंगे, सिलते सिलते पूरा म्यानियों के ऊपर होते हुए नीचे पहुँच जाएंगे। तो ये देखिए सिलाई हमारी लग चुकी है, ठीक है ना। अब ऊपर जो हमारा बैक साइड बड़ा फ्रंट साइड छोटा होता है ना, बस अब वो करना रह गया है, नहीं तो नीचे से तो ये लगभग कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए ये देखिए, अब देख रहे हैं ना, हिप के पास से कितना ढीला है, कमर के पास बहुत बड़ा नहीं है, क्योंकि अगर बहुत बड़ा हो जाता है ना तो फिर पेट के पास मोटा मोटा लगता है। तो एक इसमें पट्टी बैक साइड की है, एक फ्रंट की। तो फ्रंट वाली को पहले बीचों बीच से सिलेंगे, क्योंकि 4 पट्टियां हैं ना ये, और फिर इसको भी बीचों बीच सिलेंगे। अब देखिए सिलने के बाद अब हम इसे रख के देखते हैं। ये देखिए ऐसे रखेंगे और दूसरी पट्टी को भी रखेंगे, और रखने के बाद जो हमारा साइडों में एक्स्ट्रा आएगा उसे हम सिलाई लगा के एक्स्ट्रा को कट कर देंगे। अब देखिए हमारा ये सिलाई लग चुकी है, बस अब हमें इसके ऊपर सेट करना रह गया है। तो ये देखिए मैंने इसे ऐसे करके पूरा गोल घुमाते हुए इस पूरे को मैं सिल लूँगी। ये देखिए, ठीक है। अब सिलने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए सिल गया हमारा। अब फ्रंट का जो हमारा पट्टी है वो 2 इंच की है। अब हम पूरी पट्टी को 2-2 इंच का निशान लगा लेंगे, क्योंकि बैक साइड की 3.5 की है ना, तो इसलिए ये देखिए हल्का सा वी शेप में मोड़ आएगा, लेकिन जब हम लास्टिक डालेंगे तो वो उसमें एडजस्ट हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। ये ठीक है। चलिए अब हम इसको फोल्ड करेंगे, तो ऐसे फोल्ड कर देंगे। ठीक है, जो निशान है निशान के ऊपर ऊपर ही फोल्ड करते हुए चलेंगे। ये देखिए बीच सेंटर से शुरू करेंगे आगे की तरफ से, और बस जो निशान है उसी को ही बेस बनाते हुए आगे बढ़ते चले जाएंगे। ये देखिए अगर कहीं पे चुन्नट आती है तो आप डाल देना, क्योंकि जब लास्टिक डालेंगे तो उसमें पता नहीं चलेगी। ऐसा ना सोचना कि भाई इसमें कहीं झोल आ रहा है हमारे नेफे में, तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। बैक साइड में हल्का झोल आएगा, लेकिन जब आप उसमें लास्टिक डालोगे तो पता भी नहीं चलेगा। तो ये देखिए अब मैंने पूरी गोलाई को सिल दिया है, थोड़ी सी जगह मैं छोड़ूंगी लास्टिक डालने के लिए।
बस इतना बहुत है, इसमें से इलास्टिक आराम से चला जाएगा। ये देखिए, ठीक है। अब हम इलास्टिक लेते हैं, तो जितनी हमारी कमर होती है उससे 5 इंच छोटा ये इलास्टिक लेना चाहिए। तो अब एक पिन की सहायता से मैं इसे एडजस्ट करूँगी। चलिए अब हम डालते हैं। तो आप सेफ्टी पिन से भी डाल सकते हैं और इस तरह की बैक पिन से इजीली डल जाती है। ये देखिए, बस अब जब मैं इसमें इलास्टिक डाल लूँगी, इलास्टिक डाल के मैं इसके ऊपर एक सिलाई लगा दूँगी जिससे कि इलास्टिक हमारा हिले ना। और ये देखिए फ्रेंड्स, बन के रेडी हो गया है और देखो कितना सुंदर लग रहा है। तो गर्म कपड़े में आप भी इसी प्रकार अपना स्ट्रेट प्लाजो बनाइए। ये बिल्कुल भी आपका जैसे ज़्यादातर ये होता है ना कि पीछे से उठ रहा है, तो वो सब प्रॉब्लम्स इसमें नहीं आएंगी। और सिलाई घूम रही है क्योंकि इसमें सिलाई तो डली ही नहीं साइड में, बस ये म्यानी डालने से कंफर्टेबल बहुत हो जाता है। और बड़े से बड़े साइज़ का, क्योंकि क्या होता है ना, अर्ज छोटा होता है, बड़े साइज़ का बनाने में प्रॉब्लम होती है। कितना भी बड़े साइज़ का आप इसमें बना सकते हैं, बस ये म्यानी ही बड़ी होती चली जाएगी, विड्थ में भी बड़ी और लेंथ में थोड़ी नीचे तक हो जाएगी, बस इतना चेंज आएगा। और ये देखिए बन के हमारा रेडी हो गया। बैक साइड में मैंने एक लूप लगा दिया है जिससे कि एक तो टांग भी सकते हैं और पता भी रहेगा कि ये हमारा बैक साइड है। ये देखिए, तो अब फ्रेंड्स आप भी ट्राई कीजिए।